तमस्कार आप देख रहे हैं खबर जगत दिन दहाडे बाइक सवार यूवक की गोली मार कर बदमाशोनी की हत्या संसनी यूपी के कौर सामबी में पुरम मुफ्ती धाना छेत्र के महंगाओं में दिन दहाडे बद माशों ने बाइक सवार यूवकी गोली मर कर हत्या कर दी घटना कानपूर प्रियागरा जीटी रोड से महच 50 मीटर की दूरी सित इद गाह के पास ती है हत्या को अंजाम देकर आरोपी मौके से फरार हो गए हत्या की खबर मिलते ही मौके पर ग्रामिलों की भीर जुट गई परजन भी रोगते बिलखते मौके पर पहुचे सूचना मिलते ही पुरमुफ्ती पुली जी पहुची और शब कबजे में लेकर पोस्ट मौटम के लिए भेज दिया दिन दहारे हत्या की खबर मिलते ही एसपी अभिनंदन एसपी समर बहादूर सिंग और सीओ चायल के जी सिंग भी पहुचे उन्होंने पर जनों से घटना के बारे में पूच ताच की मेर्तक के चाचा आजम ने बताए कि मेरे भतीजे फाराज एहमत के पास तो पहर को किसी का फोन आया था इसके बाद बिना किसी से बताए बाइक लेकर घ़र से निकल गया था आदे घंटे बाद गोली मार कर हत्या किया जाने की सूचना मिली S.P.S. भिनन्दा ने बताया कि एक यूवक्की हत्या की सूचना मिली थी पुलीस मौके पर पहुची और शब को कबजे मिले कर पोस्ट मौटम के लिए भेज दिया गया है मुकदमा दर्जकर आवश्य कारवाही की जा रही है कुछ लोगों के नाम प्रकाश में आ रहे हैं उन्हें हिसा हिरासत में लेकर पूछ ताज की जाएगी खबर जगत के लिए L.N. सिंग की रिपोर्ट तो मोटर साइकिर फराज जो है उसकी लाज पड़ी रोज तो तो यह लगता की कैसे हुआ है अप यह इस वक्ति यह हमारे परिवार की किसी कोई रंजीश महीं है यह हमारे जो है यह बहुत पुलिस मित्र थे एस्टी साब ने कि रफ़िंग तो पुलिस मित्र कार्ड में रहा तो यह मुझा पराजीट पास तक हुआ है आपको नाम क्या है मुहमाद असलम मैं उनकी पिता है आपको अश्चा पाइगे आपको ऐसे कुछ अलग नहीं रहा है नहीं हमारा जो किसी कि खाने को थाने जो अगर जुमा हो रहा है अल्जा के पकड़वाएंगे तो पकड़ गया पैसा पकड़ गया पुलिस वाले पित्र में एक एरिया है महगाओं जहां पर एक डिट बॉड़ी मिली वहां तत्काल हम लोग मौके में पहुंचे हमारी फील विंट मौके पहुंची उस डिट बॉड़ी को आइडेंटिफाई कर लिया गया है सरफराज नाम के व्यक्ति के रूप में और बॉड़ी को तत्